Hello Friends ! आज के इस वीडियो में हम एक प्राव्लम को ने जा रहे हैं जो प्राव्लम आख रहे हैं तौवडम रहे हैं गीवन है सबसे परें अपने प्राव्लम ने प्राव्लम स्टेटमेंट वह परके समझने की फोशस को ठीक है तो हमारा problem statement given है कि हमको maximum depth बताना है हमारे binary tree का basically हमारे binary tree का कितना depth maximum वो return करना है तो given the root of a binary tree return its maximum depth a tree a binary tree maximum depth is the number of node along the longest path from the root node down to the farthest leaf node खिक है पहला गर example test case देख है न सफ Marie तो दो लिफ नोट और यहां प्र सकेषिक नेरे और 20 से उम्नूट केहलों रिहां यह नाते क्षिक हुआ है तो मैक्सिम्म बोल रहा है ना तो मैक्सिम्म two case में आ रहा है तीन बीष पंद्रे का और GG3 25 का और कर install आकर कि दों और तीन में मेक्सिमुम तो नौर्मल मैथमेटिक से वह यहां पर रिटर्ण करना बस इतना साइघ खाम करना ना था करएं में तो आप क्या करो न कि कंडिशन लगाइब यह भी रूट नाल है मतलब यह बेस कैसा है मारे रिपरशन का मतलब कोई भी नोट उटिस्ट न कर दो रिटरन 1 प्लस एक जोड़लो एक किस क्वण कंट्रिब्यूट करेगा यह हमारा जो रूट नोड है वो भी तो एक कंट्रिब्यूट करेगा न सब्सक्वाइब कर लो कॉल मैथ नाम का फंक्शन ठीक है यह पहले इसको कॉल कर लो लब्ट सब्ट्री के लिए प्रोसेस हो जाने बाद फिर से इस फंक्शन को कॉल कर लो राइट सब्ट्री के लिए और उसके बाद जो दोनों का वैल्यू आगा उसमें से हमको मैक्सिमम पिक करके रिटन कर दो इतना सा ही कोड था दो लाइन का इसको हम अब इसको हम समिट करके देखते हैं क्या आप कोई ऐसा टेस्ट के सब्सक्राइब इसको यह पटेगा क्योंकि हमको मैक्सिमम देट थी पताना था यह कोशन आप बाइंडरी ट्रीक पर भी यही लॉजिक वर करेगा और बाइंडरी सर्स्ट्रीक पर भी यही लॉजिक वर्क करेगा इसमें कोई सिंपल कोड था हम सारा काम रिकर्शन पर किया ठीक है और रिकर्शन क्या आपको समझने में दिक्कत नहीं जागी इस वीडियो को लाइक किजिए इस चैनल का सब्सक्राइब किजिए अपने दोस्तों में सहर किजिए मिलते हैं आप सक लेवीडियो में तब तक के लिए पा झाल